हेलो एवरीवन, नमस्ते, welcome to diet Kundali. आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ weight loss recipe. ये basically high protein weight loss dosa की रेसिपी है। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें fermentation करने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। साथ ही साथ सिंगल सर्विंग इस dosa में हमें calories नियरली 248 calories मिलती हैं और इसमें प्रोटीन काफ़ी अच्छी मात्रा में है और कार्बोहाइड्रेट भी कम है। सो जो लो कार्बोहाइड्रेट डाइट प्लान्स को फॉलो कर रहे हैं वो इस रेसिपी को अपने डाइट में चाहे तो breakfast के टाइम पे या फिर डिनर के टाइम पे कभी भी ऐड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि इस रेसिपी को किस तरीके से बनाना है। इसके साथ ही साथ फ्रेंड्स, मैंने आप सभी के साथ कई सारी weight loss recipes भी शेयर की हुई हैं, सो इन रेसिपीज़ को भी आप चेक ज़रूर करिएगा। इन रेसिपीज़ के थ्रू भी आपको एक आइडिया लग जाएगा कि आपको अपनी डाइट प्लान में सुबह से लेकर शाम तक में क्या-क्या खाना है। सो चैनल को चेक ज़रूर करिएगा। कुछ रेसिपीज़ की जो लिंक है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी हूँ, आप चेक कर सकते हैं। चलिए सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि High Protein dosa का बैटर किस तरीके से बनाना है। इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पे सबसे पहले तो टू स्पून्स में उड़द दाल ले रही हूँ, ये ट्वेंटी ग्राम का है। टू स्पून्स मैं यहाँ पे लेंटिल्स या फिर मसूर का दाल ले रही हूँ फ्रेंड्स, ये भी ट्वेंटी ग्राम का है। इसके साथ में मैंने दो चम्मच मूंग दाल लिया हुआ है, दो चम्मच मैं यहाँ पे तुअर दाल ले रही हूँ। आप चाहें तो इसमें चना दाल भी ऐड कर सकते हैं। साथ में मैं अभी यहाँ पे वन फोर्थ कप भरकर राइस ऐड कर रही हूँ, जो रेगुलरली हम घर में राइस खाते हैं ना वो, ये फिफ्टी ग्राम का है। अभी हमें इसे अच्छे से दो से लेकर तीन बार वॉश करना है। अब मैं इसमें तीन लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ। मिर्ची आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करिएगा। और करीब एक छोटा चम्मच मैंने इसमें मेथी का दाना ऐड किया है। इसमें सफिशिएंट पानी ऐड करके करीब पाँच से लेकर छः घंटे तक हमें सोक होने के लिए छोड़ देना है। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें fermentation करने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, लेकिन हमें इसे अच्छे से सोक करना इंपॉर्टेंट है। पाँच से लेकर छः घंटे के बाद यहाँ देखेंगे तो दाल काफ़ी अच्छे ढंग से सोक हो गया है। सो अभी हमें मिक्सर ग्राइंडर में सबसे पहले तो ये जो दाल और चावल है ना मिक्सचर, ये हमें ऐड करना है। पानी को आप सेपरेट कर लीजिएगा और थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करके फ्रेंड्स हमें इसको ग्राइंड कर लेना है। बैटर की कंसिस्टेंसी देख लीजिए, कुछ इस तरीके से थिक सी होनी चाहिए। मिक्सर ग्राइंडर में मैंने थोड़ा सा और पानी ऐड किया है और जो मिक्सर ग्राइंडर के अंदर जो बैटर था वो भी अभी मैंने इसमें ऐड कर लिया है। इसे अभी मैं अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। ऊपर से स्वाद के अनुसार हमें इसमें नमक ऐड करना है। ये जो आप High Protein dosa का बैटर देख रहे हैं ना फ्रेंड्स, इससे बेसिकली हम ईजिली पाँच बड़े साइज़ का dosa बना सकते हैं और सिंगल dosa में हमें proteins नियरली पाँच ग्राम का मिल रहा है। काफ़ी अच्छी मात्रा में proteins है। सो, अभी यहाँ पर देखेंगे तो मैंने पैन को गर्म कर लिया है, उसमें थोड़ा सा तेल ऐड करके उसको अच्छे से स्प्रेड कर लिया है।
इस dosa को बनाने के पहले इस बात का ध्यान रखिएगा कि पैन जो है फ्रेंड्स वो अच्छे से गर्म होना चाहिए, नहीं तो dosa जो है ना वो पैन को पूरा स्टिक हो जाता है। जब पैन अच्छे से गर्म हो जाए, गैस के फ्लेम को स्लो पे कर दीजिए और dosa का एक बड़ा स्पून भरकर हमको बैटर लेना है और इसे हमें तवे पे स्प्रेड कर लेना है। ऊपर से तेल वगैरह ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अभी मैं यहाँ पर दो मुट्ठी भरकर फाइनली चॉप किया हुआ मैं पालक इसमें ऐड कर रही हूँ। सो पालक को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था और थोड़ी देर हवा में रखा ताकि उसका जो भी पानी वगैरह है वो निकल जाए। ये अभी हमें इसमें ऐड करना है। और इस रेसिपी में प्रोटीन्स को और बढ़ाने के लिए मैं यहाँ पे नियरली थर्टी ग्राम्स के आसपास का paneer ले रही हूँ फ्रेंड्स। इसको ग्रेट करके मैं ऐड कर रही हूँ। साथ में अभी मैं ऊपर से थोड़ा सा इसमें चाट मसाला ऐड कर रही हूँ। और यहाँ पर देखेंगे आप तो इसको इस प्रकार से प्रेस करना है। इसे अभी हमें तब तक कुक करना है फ्रेंड्स जब तक कि पालक का जो पानी है वो थोड़ा सा सूख ना जाए। अभी मैं आधा चीज़ ले रही हूँ, चीज़ का क्यूब। बेसिकली एक चीज़ का क्यूब 28 से लेकर 30 ग्राम तक का होता है, तो मैंने आधा लिया है। इसको मैं ग्रेट करके ऊपर ऐड कर ली हूँ। इसे हमें तब तक कुक करना है जब तक कि चीज़ जो है ये अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। और यहाँ देखेंगे तो dosa भी परफेक्टली कुक हो गया है। गैस का फ्लेम स्लो पे ही रख के इसको हमको कुक करना रहेगा। बस मैंने इसको थोड़े से फोल्ड कर लिए हैं और हमारा जो हेल्दी High Protein जो dosa है फ्रेंड्स ये बनकर रेडी है। breakfast या डिनर आप इसे कभी भी अपने डाइट में ऐड कर सकते हैं। साथ में थोड़ा सा अचार ले लीजिए या अगर कोई चटनी बनी है तो आप उसके साथ भी इसको इंजॉय कर सकते हैं। ये सिंगल सर्विंग है और सिंगल सर्विंग में हमें 248 calories मिलती हैं, प्रोटीन 15 ग्राम्स है, कार्बोहाइड्रेट 22.2 ग्राम्स है, फैट 10.75 ग्राम है और फाइबर 3.48 ग्राम्स मिल रहा है। अगर आपको लगता है कि इसमें आपका पेट नहीं भर रहा है तब आप उस मोमेंट में एक छोटा सा आप और नॉर्मल dosa बना लीजिए, उसे भी आप अपनी डाइट में ऐड कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आप सभी भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और अपने जो भी फीडबैक्स हैं मेरे साथ नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिएगा। एक छोटा सा टिप है फ्रेंड्स, जब भी आप इस dosa को खाएं तो प्लीज़ उसको गरम-गरम ही खाइएगा। गरम-गरम में इसका स्वाद बहुत बढ़िया रहता है। और अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो आप उन्हें भी दे सकते हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए बाय, टेक केयर।